नमस्कार। अगर इंसान कुछ कार्य करने की कोशिश करता है और कुछ कार्य करता है, लेकिन अगर कोई प्रोजेक्ट ले रहा है या किसी बिजनेस में कार्य कर रहा है या किसी भी कार्य में कर रहा है, उस स्थिति में अगर वो बर्बाद हो गया, वो रोड पर आ गया है, उसका सब कुछ बर्बाद हो गया, तो उस वक्त इंसान को क्या करना चाहिए पता है आपको? आपके पास में सब कुछ खत्म हो चुका है, आपका घर, आपका बार, आपके समाज में इज्जत, आपके दोस्तों में इज्जत, सब कुछ खत्म हो चुकी है, आप बिल्कुल बर्बाद हो चुके हो। इस कंडीशन में ध्यान रखना कि आपके पास में सब कुछ खत्म हो चुका है, लेकिन ये दो चीज कभी खत्म मत होने देना। अगर ये दो चीज खत्म हो गई ना, तो आप इस जीवन में तो कभी नहीं वापस ऊपर उठ सकते। आप दूसरी चीजें सारी खत्म कर दोगे, सारा बर्बाद हो जाओगे, कुछ भी आपके पास नहीं बचेगा, कोई बात नहीं, लेकिन अपने मन में ये दो चीज जरूर बचा के रखना। इस दो चीज से वापस आप फर्श से अर्श तक पहुंच जाओगे। ये दावा है मेरा आपसे। हर इंसान जीवन में कुछ न कुछ करने की कोशिश करता है, कुछ न कुछ बिजनेस करता है, वो रात दिन मेहनत करता है उसको बढ़ाने के लिए, success होने के लिए, लेकिन कभी-कभी परिस्थितियां ऐसी होती है, कुछ कारण ऐसे होते हैं कि इंसान बर्बादी के रास्ते पर पहुंच जाता है। और जब वह बर्बादी के रास्ते पर पहुंच जाता है ना, तो वह आर्थिक परेशानी तो झेलता है, साथ में मानसिक परेशानी भी झेलता है, साथ में लोगों के ताने भी झेलता है, साथ में लोगों के परिवार वालों के ताने भी झेलता है, साथ में दोस्तों के ताने भी झेलता है। अरे यार, अगर तुझे बिजनेस नहीं आता था तो तूने क्यों किया? बदनामी के रास्ते पर इंसान चला जाता है। अगर आपके साथ में भी ये स्थिति बन गई है, बिजनेस किया, बिल्कुल बर्बाद हो चुके हो, रोड पे आ चुके हो, घर, समाज, हर जगह आपकी इज्जत बर्बाद हो चुकी है, अगर आपके साथ में भी अगर ये हो चुका है ना, तो कोई बात नहीं, होने दो, दुनिया हंसे तो हंसने दो, बस अपने मन में ये दो चीज की कमी मत होने देना। ये दो चीज अगर आपने रख ली ना, तो वापस फर्श से अर्श तक पहुंच जाओगे आप। और वो है आत्मविश्वास और उम्मीद। अपने अंदर आत्मविश्वास कभी खत्म मत होने देना। एक विश्वास रखना कि मैं कुछ कर गुजर जाऊंगा। दुनिया ऐसे एग्जाम्पल से भरी पड़ी हुई है जो रोड पे आ गए थे बिजनेस करते हुए, फिर भी अपने अंदर आत्मविश्वास और उम्मीद रखी।
उस आत्मविश्वास और उम्मीद से वापस टॉप लेवल पर पहुंच गए। अमिताभ बच्चन सदी के महानायक के नाम से जाने जाते हैं। एक समय था उनका करियर टॉप पर था, उनका करियर टॉप पर चल रहा था। उन्होंने भी एक कंपनी बनाई, प्रोडक्शन कंपनी, और अलग-अलग फिल्मों में पैसे लगाए। और एक समय ऐसा आया कि वो बिल्कुल रोड पर आ चुके थे। उनका बैंक बैलेंस जीरो था, उनका बंगला किसी बैंक के पास में गिरवी था। हर तरफ से अमिताभ बच्चन को ताने झेलने पड़े। लोगों ने उनको एक कहा कि अगर आपको बिजनेस करना नहीं आता तो आपने क्यों किया? हर तरफ उनका मजाक उड़ाया। जो इंसान टॉप पे था बिल्कुल फर्श पर आ चुका। देखिए आप, जो इंसान अगर टॉप पर होता है ना और जब फर्श पर आता तो कितना महसूस होता है, और उस वक्त अमिताभ बच्चन को कैसा फील हुआ होगा। लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने आत्मविश्वास और अपनी उम्मीद को नहीं खोया, और इस दो चीज की बदौलत मैं वापस आज वही मुकाम पाया। और आज अमिताभ बच्चन को आप देखते हो आज वापस वही पोजीशन पर आए। तो जीवन में एक बात ध्यान रखना कि अगर सब कुछ खत्म होने के बाद भी अगर आप ये दो चीज अपने मन से नहीं खोते हो ना, तो आप समझ लेना कि आप इस दुनिया के सबसे बड़े राजा हैं और आप वापस वो खोया हुआ सम्मान, वो खोया हुआ पैसा, वो खोई हुई इज्जत वापस पालोगे अपने आत्मविश्वास और उम्मीद के दम पर।